नमस्कार दोस्तों, स्वागत है एक नए वीडियो में। दोस्तों इस वीडियो में बताने वाला हूं कि आपके पास Oppo Reno 7 है, 6 है, 5 है, कोई सा भी फ़ोन हो, वाईफाई की सेटिंग कैसे कर सकते हैं या कनेक्ट कैसे कर सकते हैं, फिक्स कैसे कर सकते हैं। तो यहाँ पे ऐसे स्क्रॉल करोगे तो यहाँ से आप वाईफाई को डिजेबल कर सकते हो, यानी कि ऑफ़ कर सकते हो, ऑन कर सकते हो। इसी को होल्ड करके रखोगे, सेटिंग पे चले जाओगे, जो भी वाईफाई आपको कनेक्ट करना है, जो भी आपके राउटर का नाम है उस पर टैप करोगे। पहला तरीका बता रहा हूँ कनेक्ट करने का। और यहाँ पे अपना पासवर्ड डाल दोगे वाईफाई का, और इसके बाद यहाँ से ओके कर दोगे तो ये नेटवर्क कनेक्ट हो जाएगा। ओके, अब मैं फिक्स की बाद में बात करूँगा, पहले कनेक्ट करने के तरीके की बात कर लूँ। तो यहाँ से आप चाहो तो क्यूआर कोड को स्कैन करके भी कनेक्ट कर सकते हो, जिसके ऊपर वीडियो अलग से बना रखी है, वाईफाई क्यूआर कोड वाली वीडियो या वाईफाई क्यूआर कोड स्कैनर वाली वीडियो को देख लीजिएगा, आई बटन या फिर डिस्क्रिप्शन के प्लेलिस्ट है। और यहाँ पे ऐड नेटवर्क का ऑप्शन होता है, तो यहाँ पे भी एस एस I D और पासवर्ड डाल के कनेक्ट कर सकते हो। तो मैनुअली कनेक्ट की वीडियो में इसको मैंने बता रखा है। अब यहाँ पे आपका वाईफाई कनेक्टेड है। अब यहाँ पे थ्री डॉट पे जाना है, एडवांस पे जाना है। जितने भी वाईफाई आपने कनेक्ट कर रखे होते हैं वो सारे यहाँ पे सेव होते हैं। सेव का मतलब ये होता है कि जो वाईफाई सेव होता है उसके रेंज में आते हो तो ऑटोमेटिकली वो कनेक्ट हो जाता है। अब यहाँ पे आपको वाईफाई स्टेटस डिस्प्ले का ऑप्शन मिलता है। अब ये होता है बैंडविड्थ लेवल। आपने देखा होगा कि बहुत बार जब आप वाईफाई या फिर राउटर सर्च करते हो तो वो फाइव जी होता है, तो फाइव जी और टू पॉइंट फोर जी होता है, टू पॉइंट फोर जी मतलब फाइव जी वाला यहाँ पे एक लोगो दिखाई देता है। तो ये बैंडविड्थ लेवल होता है। तो अगर चाहते हो कि आपका भी हॉटस्पॉट वगैरह जब ऑन हो या फिर आपका वाईफाई डिस्कवर मोड पे हो, जब सर्च करे कोई कनेक्ट करने के लिए तो आपका स्टेटस डिस्प्ले करे, तो आप इसको ऑन करके रख सकते हो। ओके, अब यहाँ पे एक और चीज़ बता देता हूँ कि अगर आप इसको बंद कर देते हो तो आपके वाईफाई में आप जब वाईफाई सर्च करते हो तो बैंडविड्थ लेवल शो नहीं करता है, जैसा कि आपने देखा, और यहाँ पे ऑन कर दोगे तो शो करेगा। अब यहाँ पे वाईफाई वर्जन नंबर होता है, ये भी अगर शो करना चाहते हो तो ठीक है, बट आप इसको डिजेबल ही रख सकते हो। इसके बाद यहाँ पे होता है वाईफाई डेटा यूजेज। वाईफाई का डेटा यूजेज अगर आप शो करना चाहते हो कि कितना डेटा यूज हुआ है और कौन सा एप्लीकेशन से कितना डेटा खर्च हुआ है, तो आप यहाँ पे देख सकते हो। और साथ में किसी ऐप ने अगर ज़्यादा वाईफाई का डेटा स्टोर कर रखा है, जैसे कि मान के चलो ये है, तो आप इसके लिए वाईफाई डिजेबल भी कर सकते हो। ओके, किसी भी ऐप के लिए। अब यहाँ पे नीचे में स्कैनिंग ऑलवेज अवेलेबल, तो ये स्कैन करता रहता है वाईफाई, तो आपको बैटरी ड्रेन की समस्या आ सकती है, तो आप इसको बंद कर सकते हो। ओके, और एक होता है पास पॉइंट, ओके, पास पॉइंट, तो पास पॉइंट को भी आप बंद कर सकते हो। दोनों ही एक्चुअली में डिस्कवर्ड वाले होते हैं, तो डिस्कवर सेक्शन को आप बंद कर दो, इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता, आप मैनुअली कनेक्ट कर लेना। और इसके बाद वाईफाई डायरेक्ट होता है, तो वाईफाई डायरेक्ट के ऊपर अलग से वीडियो है। और यहाँ पे बीपीएस कनेक्शन होता है, तो बीपीएस कनेक्शन में आप चाहो तो बी, पिन के थ्रू भी आप जनरली मतलब बिना किसी पासवर्ड के कनेक्ट कर सकते हो। तो ये कैसे काम करता है इसके लिए वीडियो अलग से देख लीजिएगा। वाईफाई का यहाँ पे इन्फो होता है। अब यहाँ पे मेन बात कर लेता हूँ कि अगर आपका वाईफाई कनेक्ट हो गया है और काम नहीं कर रहा या फिर नेट नहीं चल रहा तो कैसे फिक्स करोगे। तो सबसे पहले तो आप यहाँ पे आई बटन पे जाओ और यहाँ पे रिमूव नेटवर्क पे चले जाओ तो आपका नेटवर्क रिमूव हो जाता है। अब क्या करना है आपको, वाईफाई का राउटर को अगर पॉसिबल है तो उसको बंद कर दो, बंद करके स्टार्ट करो और स्टार्ट करके वापस से अपना पासवर्ड डाल करके कनेक्ट करो। ओके, जब वापस से कनेक्ट करोगे, कई बार क्या होता है कि वाईफाई आपका स्टक हो जाता है तो इस वजह से आपका नेट नहीं चलता है। तो अब जब देखोगे तो आपका नेट चलेगा, और अगर फिर भी नहीं हो रहा है तो एक बार मोबाइल को रीस्टार्ट करके सारा प्रोसेस करो, आपका काम हो जाएगा। और एक चीज़ अश्योर कर लो कि उस वाईफाई से कोई और डिवाइस कनेक्टेड है अगर वाईफाई के थ्रू, तो उसमें क्या नेट चल रहा है या फिर नहीं चल रहा है। ओके, अगर दूसरों में नेट चल रहा है और ये सब कुछ करने के बाद भी अगर नहीं होता है तो लास्ट में आपको अपना नेटवर्क रीसेट कर लेना है। ओके, ये बताऊंगा, लेकिन एक चीज़ और बताता हूँ, अगर वाईफाई आपका कनेक्टेड है दूसरे डिवाइस से शेयर करना चाहते हो तो आई बटन पे जाना और यहाँ से wifi Q R code show कर देना। इसको स्कैन करके कोई भी आपका वाईफाई सेम वाईफाई बिना किसी पासवर्ड के कनेक्ट कर लेगा। जिस वाईफाई को कनेक्ट कर रखा है, पासवर्ड अगर भूल गए हो, आप पासवर्ड देखना चाहते हो तो यहाँ पे जा कर के पासवर्ड भी अपना देख सकते हो। अब सपोज करो वाईफाई आपका काम ही नहीं कर रहा है, तो इसके लिए क्या करोगे कि आप सेटिंग पे चले जाओगे और नीचे में आपको सिस्टम सेटिंग का ऑप्शन मिलता है। आ, सिस्टम सेटिंग में बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन होता है और बैकअप एंड रीसेट में जाते हुए रीसेट फ़ोन का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे नेटवर्क सेटिंग होता है, तो नेटवर्क सेटिंग को आपको एक बार रीसेट कर लेना है और फिर कनेक्ट कर लेना है, आपका प्रॉब्लम फिक्स हो जाएगा। तो वाईफाई की जितनी भी सेटिंग्स होती है वो सब कुछ मैंने बता दिया है। तो वीडियो अच्छी लगी होगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।